तो भाई Cody Rhodes जब से Wwe के अंदर रिटर्न आया है, तब से लेकर अब तक Cody Rhodes को सिर्फ तीन बंदों ने ही पिन किया है, the Rock, Drew McIntyre and Roman Reigns. और ये बहुत बड़ी बात है कि ये बंदा सिर्फ दो सालों में तीन सुपरस्टार से ही पिन हुआ है। एंड इस वाले स्टैट को Cody Rhodes ने शेयर करते हुए लिखा है अप्रिशिएट the reminder, मतलब कि वो भी इस बात को अप्रिशिएट कर रहे हैं, एक्नॉलेज कर रहे हैं। तो अब नेक्स्ट वो बंदा कौन होगा जो कि Cody Rhodes को पिन कर कर उनकी अनडिस्प्यूटेड Wwe चैंपियनशिप को जीतेगा। इसी के साथ Roman Reigns फाइनली कब रिटर्न आने वाले हैं, डेट निकल कर आ चुकी है। एंड साथ ही साथ सेथ रॉलिंस की भी एक नई वीडियो निकल कर आई है, तो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर 96 में। तो जो भी नए बंदे आए हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
I mean video like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेथ रॉलिंस के बारे में। तो सेथ रॉलिंस की रिसेंटली एक नई वीडियो निकल कर आई है जिसके अंदर वो मस्त तरीके से वर्कआउट कर रहे हैं एंड वो अपनी वेट ट्रेनिंग में लगे हुए हैं। तो सेथ रॉलिंस की यहाँ पर रिकवरी भी चल रही है, तो सेथ रॉलिंस ने अपने जो रिटर्न है उसकी तैयारी शुरू कर दी है। बट मुझे ऐसा लगता है कि Wwe शायद से सेथ रॉलिंस को इतनी जल्दी तो नहीं वापस लेकर आने वाली, मे बी हमें थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना पड़ सकता है सेथ रॉलिंस को Wwe के अंदर देखने के लिए। बट हाँ, समर स्लैम से पहले तो डेफिनेटली सेथ रॉलिंस को वापस लेकर आ जाएगी Wwe, इसमें कोई भी शक नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ज़ेरो न्यूज़ की ओर से एक ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने तीन बड़ी न्यूज़ को शेयर किया है। सबसे पहले तो रेसलमेनिया बैकलैश करवाने का यहाँ पर प्लान है सऊदी अरेबिया के अंदर और इसको लेकर बातें भी शुरू हो चुकी है। एंड दूसरी के सऊदी के अंदर हमें एक बार फिर से ग्रेट रॉयल रंबल देखने को मिल सकती है आने वाले कुछ सालों में। एंड लास्ट वन इस 2025 में Wwe अपना एक पीपीवी पुर्तोरिको से करवाने वाली है। इसको लेकर Wwe के अंदर काफी सारे प्लान्स शुरू हो चुके हैं। तो ये कुछ बड़ी अपडेट्स निकल कर आई हैं Wwe के आने वाले प्रीमियम लाइव इवेंट्स के बारे में। नेक्स्ट हम बात करते हैं Bron Breakker के बारे में। तो Wwe की जो मैनेजमेंट है वो काफी ज्यादा खुश है Bron Breakker की परफॉर्मेंस से। जिस तरह का Bron Breakker का करैक्टर है, जिस लेवल का उनके अंदर पोटेंशियल है, इससे वो काफी ज्यादा HAPPY है। तो जब Wwe की मैनेजमेंट खुश होती है किसी सुपरस्टार से, तो आप समझ लो कि उस सुपरस्टार के अच्छे दिन की शुरुआत हो चुकी है। और ये मैं मोदी वाले अच्छी दिनों की बात नहीं कर रहा, तो भाई पूरी जिंदगी ही नहीं आ सकते, लेकिन Wwe के अंदर अगर मैनेजमेंट खुश होती है तो सुपरस्टार के अच्छे दिन तो भाई बिल्कुल आते हैं। एंड बहुत जल्दी Wwe एक प्रॉपर स्टोरी लाइन में, प्रॉपर फ्यूड में डालने वाली है Bron Breakker को। और आने वाले एक साल के अंदर आप Bron Breakker के कंधों के ऊपर एक टाइटल भी जरूर देखोगे, इतना तो मैं आपको कंफर्म बता देता हूँ। अब बात करते हैं आज की लास्ट एंड फाइनल अपडेट की जो कि Roman reigns से जुड़ी है। तो आप में से काफी सारे लोग, इवन के मैं भी Roman reigns के रिटर्न की बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं। तो रिसेंटली एक रूमर निकल कर आया है, अब वो रूमर कितना ज्यादा सच है या फिर कितना ज्यादा फेक है ये तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा, लेकिन मैं आपके साथ जरूर शेयर करता हूँ। तो Wwe यूनिवर्स को रेडी कर दिया गया है Roman reigns के रिटर्न के लिए। एंड Roman reigns का रिटर्न हमें पॉसिबली नेक्स्ट मंथ मतलब के जुलाई के महीने में देखने को मिलने वाला है। एंड Roman reigns के साथ साथ यहाँ पर पॉल हेमन भी बेबी फेस बनने वाले हैं, क्योंकि Wwe मेरे ख्याल से यहाँ पर पॉल हेमन को Roman reigns के साथ ही लाइन करने वाली है। बाकी आप ये भी देख सकते हो कि अगर Roman reigns जुलाई के महीने में वापस आएंगे तो वो समर स्लैम से पहले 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 अपनी स्टोरी लाइन के अंदर अपने आप को फिट कर लेंगे, क्योंकि डब्ल्यू वालों को किसी भी हाल में Roman reigns को बुक तो करना पड़ेगा समर स्लैम के अंदर, क्योंकि भाई ये इतना बड़ा शो है, इतना बड़ा क्राउड आने वाली है यहाँ पर, तो कुछ तो कुछ यहाँ पर धमाका करना पड़ेगा डब्ल्यू को। ऐसे फीकी फीकी तो नहीं जाने वाली इस साल की समर स्लैम, और बाकी Roman reigns के बिना तो समर स्लैम हो ही नहीं सकती। तो बस एक महीना और वेट कर लो, फाइनली आपको ट्राइबल चीफ की वापसी देखने को मिल जाएगी डब्ल्यू के अंदर। बाकी अगर आप मेरे से पर्सनली चैट में बात करना चाहते हो तो आप मेरे Instagram पर आ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।